हेलो दोस्तो, स्कोर्ड शाला के चैनल पे मैं सुरेंदर आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूँ दोस्तो आज क्लास 10 के IT में हम लोग बात करने वाले हैं अपने लास्ट स्किल्स को लेकर के दोस्तो, हम बात करें हैं Employability Skills को लेकर के जिसमें लास्ट जो यूनिट है अपने पास उसका नामे दोस्तो, Green Skills Green Skills में भी हम लोग बात करने वाले हैं Sustainable Development को लेकर के तो दोस्तो, जिसे क्लास 9 में आपने देखा होगा Green Skills में हम लोग बात करें थे Environment को किस तरीके से हम लोग प्रोटेक्ट कर सकते हैं उसके लिए अपने बहुत सारे Topics को डिसकस करा था तो यहां पर भी हम लोग यहां बात क्या करने वाले हैं कि जो हम लोग Development के पीछे भाग रहे हैं जैसे आप देख रहे होंगे बहुत सारी Factories बहुत सारी Companies जो हैं आज वो Development के पीछे बाग रहे हैं तो दोस्तों Development के साथ साथ अगर हम लोग देखें तो कहीं न कहीं हम लोग Natural Resources को Use की जागे हम लोग क्या सकते हैं उसको हम लोग Misuse करते जा रहे हैं मतलब हम उसका जो consumption है वो बहुत ज़्यादा करते जा रहे हैं तो हो क्या रहा है कि कहीं न कहीं हम लोग Environment को नुकसान पहुचाते जा रहे हैं तो यहां पर जो Sustainable Development है Development जो है वो तो जरूरी है हमारे लिए लेकिन वो एक साथ आपको दढाम करके सारी चीजे बाहर नहीं निकाल देनी है इसके लिए क्या है कि जो Development है वो दीरे दीरे हो यहनि कि हम लोग यह कह सकते हैं कि future जो generation हमारे लिए आएगी जो भी generation next हमारे सामने जो आएगी उनके लिए भी हमको कुछ बचा करके रखना होता है तो sustainable का मतलब क्या है सतत मतलब एक continuously process होना चाहिए आपके पास development को लेकर के जो की आगे continuously चलता रहे development हमेशा अपना चलता रहे इससे benefits के हैं दोस्तों बहुत सारे benefits आपको मिलते हैं एक तो हम लोग यह कह सकते हैं कि जितनी चीज़े हमको चाहिए उतना हमको मिल जाए दूसरा हम लोग कह सकते हैं कि future generation को भी कुछ मिलता रहे और तीसरा हम लोग यहां कह सकते हैं कि हम अपने e-environment को यनि कि हम लोग अर्थ को जो जो है वो दोस्तों protect कर सकते हैं तो आईए दोस्तों यही सारे topics हम लोग यहां एक एक करके discuss करने वाले है sustainable development को देख करते हैं दोस्तों हम लोग कह सकते हैं कि हम लोगों येनिकि humans जो है वह वह उनलोग होने development जब से starting हुई है तब से हम लोग कही न कहीं development करते जा रहे हैं आपने देखा होगा हम लोग कह सकते हैं आज से कुछ 200-500 साल पहले जो है वो एक development अलग तरीके का चलता था हम लोग खेती करा करते थे लेकिन आज की जो खेती ये farming है वो किस तरीके से है देख सकते हैं आप इसी तरीके से बहुत सारे अगर आपन चीजे देखें जैसे मैं त कुल सा खेती को लेकर के बात कर रहा हूं और भी दोस्तों बहुत सारी जगे कर आप देखें तो कहीं न कहीं दोस्तों हम लोगों ने इस environment को नुकसान पहुचाना शुरू कर दिया जैसे अगर आपन जानते हैं आजकल जो हम लोग कैमिकल को यूज करते वे जो खेती करें तो उससे क्या हो रहा है कहीं न कहीं जो मिटी है वो खराब होती जारी है उससे क्या हो रहा है दोस्तों कहीं न कहीं environment change होता जा रहे है एक कितना simpl पुपल सा वड़ा दोस्तों एन्वार्मेंट खराब होता जा रहा है इसकी पीछे अगर आपने सुना होगा कि हर साल जो है अर्थ का कैसकते हैं एक से दो डिगरी सेल्सेस जो है उसकी गर्मी बढ़ती जा रही है glacier melt होना बहुत common है दोस्तों मैं अगर आपको बात करूए अभी जब मैं recording करा हूँ से कुछ दिनों पहले की बात बता रहा हूँ आपने सुना होगा glacier melt हो गया बहुत speed से जो अभी आप लोगों देखा होगा जैसे हिमाचल और उत्राखंड की बात करूँ हिमाचल मैं बादल फट गया उसकी बार आ गई और उत्रा खंट में आपने देखा होगा एक पूरा ग्लेशर ही तूटके गिर गया तो उससे भी एक बहुत बड़े लेवल पे नुक्सान पहुचा है हम लोग जानते हैं दोस्तों ग्लेशर दीरे-दीरे मैल्ट होते जा रहे है इसे क्या हो रहा है सी लेल बढ़ता जा रहे है तो कही न कही उसके आसपास जहां उसके बॉडर पे जो लोग है उनका रहना थोड़ा मुश्किल हो सकता है और आगे आने वाले टाइम पे भी हो गई इसके अलावा अगर अपन कह सकत हो तो आप देखा हैं कि मौसम सारे एक दम बदलते जा रहे हैं जैसे गर्मी थोड़े टाइम पहले आ जाती है बारिश कुछ टाइम पहले आ जाती है सर्दियां उसका कुछ टाइमिंग अफिक्स नहीं देख रहोंगे इसी तरीके से बहुत सारे एक्जामपल मैं आपके सामने लाकर के रख सकता हूं यह मौसम चेंज होना भी कह सकते हैं यह भी कहा है आपके पास में कि जो क्लाइमिट चेंज हो रहा है उसके बेस पर ही अपने इसको देख रहे हैं इसी टाइप से यह भी कह सकते हैं कहीं पर दोस्तो बारिश बहुत ज़्यादा हुआ करती थी वहां कम हो रही है जहां बिलकूल नही ये भी किया सकता हूं कि United Nations की base पर भी अगर अपन बात करें, world level पर भी अगर अपन बात करें, इंडिया लेवल पर भी बात करें या एक आम आदमी भी जो है वो दोस्तो environment को protect करने की बहुत कोशिश कर रहा है आप लोगों ने भी दोस्तो बहुत सारे पेड़ पोदे लगाये होंगे, कहीं न कहीं हम लोग जो है वो environment को protect करने की कोशिश जरूर करते हैं तो ये सारे topics यहीं पर हम लोग बात करने वाले हैं तो कह सकते हैं, human have tried for development ever since the beginning of civilization जब से civilization development शुरूर है, तब से हम लोग अपना development करते जा रहे हैं इसी तरीके से कह सकते हैं, इस considered a gradual कह सकते हैं कि gradual आपके पास में progress है और improvement in the economic, हमारा economic improvement हो रहा है, हमारा social improvement हो रहा है, हमारा political improvement हो रहा है and the natural resources what not considered, ठीके, तो जो हमारा development हो रहा है, हमारे development अगर starting से बात करें, तो वैसे तो हम लोगों ने इस बारे में कभी सोचा ही नहीं क्योंकि हमको लगता ही नहीं ता ऐसा कभी होगा, तो हम लोगों ने natural resources के बारे में कभी consider किया ही नहीं, आप देखते होंगे दोस्तों मतलब, मैंने कई चेके दिखा है, अगर आप देखें, तो हम लोग क्या करें, दोस्तों यह वो पहाड गायब के गायबी हो चुके, इसे पिछली बार गया कुछ अलग था, अभी देख रहा हूँ, development के नाम पर बहुत कुछ तोड़ा फोड़ा ही है, मतलब हर जगे आप देख रहे होंगे, तो यह सब क्या है, आपके पास में इस बारे में हम लोगों ने पहले क ने नैचुरल रिसोर्सेस के बारे में नहीं सोचा, और development करते गए, जिससे हुआ क्या कि अब हमको लग रहा है कि आने वाली generation जो है, उनको वो सारी चीज़ें मिल भी पाएंगी कि नहीं मिल पाएंगी, तो यह हमारे सामने बहुत बड़ी चुनोतियां आ चुकी है, तो इ in first major international recognition in 1972, तो दोस्तों मैं कह सकता हूँ, 1972 जो है, वो पहली बार बात की गई थी, कि हम लोगों को एक development करना है, लेकिन एक sustainable होना चाहिए, एक limit में development होना चाहिए, जो continuously होना चाहिए, environment को नुकसान अगर हम पहुचाना तो उसके बाद में भी हमको सोचना चाहिए, कब UN Conference on the Human Environment, इसको अपन बोल सकते हैं, UNCHE, UN Conference on the Human Environment, तो जो स्वीडन के अंदर, Stockholm के अंदर एक कह सकते हैं कि इंटरनेशनल लेवल पर पर जो की 1972 में था, वहाँ पर एक conference थी, एक meeting थी, UN Conference on the Human Environment, तो human और environment, इन दोनों के लिए यहाँ पर जो committee है, वो एक discuss करे थी, और यहाँ प किया, but the international community agreed that both development भी होना चाहिए, दोस्तों यह तो जरूरी है, क्योंकि इसके बिना आप काम चलना नहीं है, लेकिन साथ में हमको environment को भी ज्यादा नुकसान नहीं पहुचाना है, उसको भी अपन को manage करना होगा, तो किस बारें बात हुई थी, development और environment के could be managed in the mutual beneficial manner, हमको दोन को भी और environment को भी, कब बात हुई थी, 1972 को, कहां पर हुई थी, Stockholm, Sweden के अंदर, जो की conference जो थी, वो किसकी थी, UN conference on the human environment की, यहाँ पर 1972 में बात हुई दोस्तों, जो की लगबग 11 साल बात, 1983 के अंदर जाते हुए, यहाँ एक commission बना, लगबग 11 साल लग दे दोस्तों, 11 साल बात जाकर के एक ऐसा commission बना, जो की development के साथ-साथ, human के बारे में भी सोच रहा है, तो development भी होना चाहिए, और human को भी अपन को protect करना है, environment को भी protect करना है, development भी अपना चलता रहे है, ठीक है, तो in 1983 से पहले 1972 में अपने बात करी जी, कि discuss हुआ था, कि कही न कहीं अपन को दोनों को manage करना होगा, लेकिन 83, the United Nation created the World Commission on Environment and Development, मतलब कह सकते हैं कि एक commission बना, जिसका क्या नाम रखा, the World Commission on Environment and Development, यनि कि किस का development होगा, environment का development है, environment and development, इन दोनों के बारे में अपन को बात करनी होगी, which was later known as Brentland Commission, क्या नाम रखा, दोस्तों, इसका बाद में इसको जो है, Brentland Commission भी कहते थे Brentland Commission क्यों कहते थे, आप देख सकते हैं, यहाँ पर ही जो में है, इनका नाम जो था, अपने पास में हो था, Harlem Brentland, ठीके, जो Norway की, यनि कि इनका जो नाम है, ठीके, यह क्या है, Grow Harlem Brentland है, जो कि दोस्तों, Norway की Prime Minister हुआ करते थे, उस टाइम पर, जो अपनी जो commission की बात करें, इस इसके क्या थे, चेर परसन थे, या कह सकते हैं कि, यह जो commission बनी इसके चेर परसन थे, और इनके नाम पे, इस commission को भी क्या बोला जाना लगया, Brentland Commission, एक्जाम में क्वेशन आते हैं, दोस्तों, the World Commission on Environment and Development, जो है, इसका एक और alternate नाम क्या है, वो नाम है, Brentland Commission, इस चीज को commission बना, 1983 के अंदर ये जो commission बना, इसने क्या बड़ी-बड़ी बाते रखी, इनके पीछे इनका aim क्या था, क्या मकसद था, क्यों commission बनाया जाए, ये commission क्या कुछ कह रहा था, the organization aimed was, क्या था, एक तो आपको identify करना है, क्या identify करना है, कि worldwide sustainability problems क्या-क्या आ रही है, ठीके, जो sustainability को अपन लेकर के बात करें, उसमें क्या-क्या problems आ रही है, पहले तो उन problems को देखो, उनको ढूंडो, क्या किस तरीके से हम लोग environment को protect कर सकते हैं, साथ में अपन को development जो है, वो sustainable होना चाहिए, तो उसमें क्या-क्या problems आ रही है, दुनिया बर में पहले तो अपन को identify करना है, औ और उसके बाद अपन को क्या करना है, लोगों को aware करना है इसके बारे में, कि अगर आप ऐसा करेंगे तो environment को नुकसान पहुचा रहे हैं, ऐसा करेंगे तो हमारे आगे आने वाली generation के सामने problems आ जाएंगी, तो ये क्या है, आप लोगों को aware भी करें, और साथ में वो जो problems आ तूनता है, वो problem आई है, तो लोगों को aware भी करता है, कि ये problem के सामने ये issues होंगे, और उन problem का solution क्या है, वो साथ में solutions भी बताएगा, ये commission के, तो ये इसके ते main तीन एम थे, इसी डाप से आपन कह सकते हैं, क्योंकि 1972 में एक बार बात हुई थी, 83 में commission बन गया, अब दोस् future, मतलब दुनिया बर में जो भी problem से उनको ढूंडे, और problems ढूंडने के बाद क्या करें, वो लोगों को aware करें, और साथ में ये जो problems आई है, इसका suggestion जो अपने पास क्या है सकता है, suggest भी करें, ठीके, तो ये सारे जो काम थे, ये सारे काम फाइनली उन्होंने चार साल देख आप देख सकते हैं, एक एक बुक का नाम है अपने पास our common future, जो क्या कहता है, इसको अपन कह सकते हैं कि जो bruntland commission था, ठीके, in 1987, the bruntland commission released the report, our common future commonly called the bruntland report, क्योंकि bruntland commission था, bruntland commission ने जो report दी, उसका नाम भी क्या था, bruntland report भी का साथ तो our common future को अपन किस नाम से जान सकते है, दोस्तो, bruntland report के नाम से, इसमें कहा क्या गया था, इसने क्या बोला, bruntland report ने ये बताया कि हम लोग environment को किस तरीके से समझते हैं, sustainable development को किस तरीके से समझते हैं, कह सकते हैं कि अपने पास traditionally अपन किस तरीके से environment को देखते हैं, वो सारी बातें यहां बताए गे थी और साथ म इसने का, sustainable development is development that meets the need of the present, without compromising the ability of future generation, मतलब बवीशे में जो लोग होंगे, बवीशे की जो generation है, future generation जो अपने पास है, उनके लिए भी अपन को ध्यान रखना है, वहां अपन को कोई compromise नहीं करना है, और साथ में आज की जो हमारी जरुरते हैं, वो भी पूरी हो, हमारी आज की जरुरते भी पूरी हो जाओ, और ऐसा नहीं हो कि उसके चक्कत में future generation को कुछ मिले ही नहीं, तो उसको भी ध्यान रखना है, और आज की जरुरत को भी पूरा करना है, यही sustainable development है, क्या बोल रहा है, the need of the present, without compromising the ability of future generation, to meet their own need, और साथ में दोस्तों इसने क्या करा, दो key concepts दिय हैं, वो कौन-कौन से key concepts हैं, पहला तो यह है, आपके पास में needs, needs का मतलब क्या हो गया, कि दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग है, जिनको आज जिन चीजों की जरुरत है, वो बहुत ज़्यादा जरुरत है, जैसे अगर मैं बात करता हूँ, खाने पीने को ले करके, आज बहुत सारे लोग हो सकता है, ऐसे हो, जिनके पास खाने को कुछ नहीं हो, तो दोस्तों, हमको क्या करना चाहिए, पहले उन लोगों तक खाना पहुचाना चाहिए, जिनको उनकी ज़्यादा ज़रुरत हो, इसी टाइप से education, जिन लोगों के पास education नहीं है, उन लोगों तक education पहुचानी चाहिए जिन लोगों के पास energy, energy मतलब आप यहाँ पर electricity और ऐसी कोई भी type की energy ले सकते, resources कह सकते जो नहीं है, वो पहले उन तक पहुचाया जाए, जिससे कि वो at least अभी survive कर सके, ठीके, और दूसरा अपने पास आगे होगा ideas of limitations जो है, वहाँ पर अपन को जो है, वो अलग-अलग जैसे ये, अलग-अलग organizations है, उनकी भी अपन को बात ध्यान में रखनी होगी, तो देखते हैं क्या है, की concepts कौन-कौन से रखे हैं, the concepts of needs in particular, the essential need of the world's poor, to which overriding priority should be given, तो वो लोग, वो गरीब लोग, दुनिया भर में, जिनको आज जिन चीजों की ज़्यादा जरूरत है, वहाँ पर अपन क्या करें, वो लोग जिनको जरूरत कम है या नहीं है, तो उनकी जगे अपन क्या करें, पहले उन लोगों की जरूरत को पूरा करें, जिनको जरूरत आज ज़्यादा है, जिनको ज़्यादा requirement है, उनकी आवशक्ताओं को पूरा करना है, दूसरा बोलना, the ideas of limitation imposed by the state of technology, ठीक है, क्या कह सकते है, technology and the social organization on the environment ability to meet the present and future need, तो आज की और भविशे की जो भी अपन कह सकते हैं, जो जरूरते हैं, उनको ध्यान में रखते हुए, हम लोग यह कह सकते हैं, organizations हैं, या state of technologies हैं, यह लोग जो है, किस तरीके से हम लोग अपने जो limitations हैं, इनका जो idea है, वो आमारे सामने रखा है, तो उसके उपर भी आप ध्यान दे सकते हैं, तो खुल मिला करके दो बाते रखी गई है, simple word में कहें तो क्या कह सकते हैं, sustainable development is a long term, मतलब यह सतत प्रिया से चलता रहे, continuously चलता रहे, एक long term है, integrated approach है to development addressing, क्या कह रहा है, किमकिन चीजों का development हो सकता है, economic development हो, environmental development हो, और social issues while avoiding access consumption, मतलब जो natural resources है अपने पास में हैं, vital natural resources है, जो mathematical natural resources है, उनको बहुत ज़्यादा consumption जो है, वो नहीं हो, तो access नहीं करना है, आपको इस चीज का ध्यान लखना है, limit में आप उसको use भी करें, limit में आप उसको निकालें, बहुत ज़्यादा उसका use नहीं करें आप, ठीक है, sustainability seeks to protect our natural environment, human well-being and ecological health while driving innovation या कह सकते innovation and not compromising our way of life, जिसमें हमारे life में कहीं कुछ compromise करें, बिना हम लोग एक well-being, human well-being रहे, ecological health अच्छी रहे, और natural environment को भी अपन protect कर सकें, तो कुल मिला करके, इन सभी चीजों को ले करके, यहाँ बात की जा रही है, ठीक है, sustainable development की definitions के अंदर, इसी टाइब से अपन बात करते हैं, क्या concepts हैं, इसके concept of sustainable development क्या है, तो कह सकते हैं, the Brentland Commission's definition and approach to environmental conservation was completely different from the conventional one, जो पहले आपके पास conventional चल रहा था, वो अलग-अलग तरीके की बाते करता था, कि भी development ही हो सकता है, लेकिन जो sustainable development बना, मतलब यहाँ कह सकते हैं, जो Brentland Commission बना, उन्होंने का नहीं नहीं, आप जो conventional approach है, वो बिल्कुल गलत है, इसकी जगे यह हैं सारी बाते, तो दोनों की जो विचार धारा हैं, वो सामने लेकर के यहाँ बात की जाएगी, देखी, आपन कह सकते हैं, conventional approach क्या कुछ हुआ करती थी, मतलब पहले लोग को क्या कहा जाता था, क्या सोचते थे, वो यह था, कि environment was considered a separate entity, मतलब environment एक separate entity है, बिल्कुल अलग है environment, ठीके, from human emotions औ और actions, human के emotion और actions के अलावा environment है, हम अलग है, environment अलग है, whereas development was a term used to describe political goal, तो कह सकते हैं कि हम हमारे economic progress के लिए, political goals के लिए, यहाँ पर जो development कर रहे हैं, ठीके, वो एक अलग चीज़, तो development यहाँ पर क्या है, आपके पास में, तो बोल रहा है कि development was a term used to describe political goals, ठीके, development का मतलब कि ह मैं कहता हूँ यार, उस बंदे ने बहुत development करा है, मतलब क्या है कि कही ने कही उसने बहुत पैसा कमाया है, कही ने कही उसने अपनी society में, अपनी political power approach जो है, वो बहुत बढ़ा ही होगी, क्योंकि जब हमारे पास पैसा आता है, ठीके, जहां कही ने कही अपन कही सकते है, economic अगर अपना progress होता है, तो कही ने कही हम लोग अपनी family में, अपनी society में, मतलब कही ने कही हमारा development होता है, तो political goals भी जो है, वो आप पूरे करते है, economic progress भी करते है, वो क्या है आपका development, और environment क्या बोल रहा है, environment मतलब कहा है, separate entity है, क्योंकि environment जो है detached from human emotion और actions, जबकि sustainable approach क्या क मतलब हो गया, यह कहरा है, भाई, दोनों अलग-अलग कैसे हो सकते हैं, ठीके कही ना कही हम लोग, हम लोग humans का रहते हैं, environment में रहते हैं, तो अगर हम हमारा development करें तो कही ने कही क्या होना चाहिए, environment का भी development होना चाहिए, तो दोनों इन आपके पास inseparable है, कह सकते है, the environment is where we live, environment मतलब क्या है, जहां हम लोग रहते हैं, and development is what, we all do to improve our lives, मतलब development क्या है, कि जो हमारा development हो, हम जहां रह रहे हैं, वो environment है, और जहां हम रहे हैं, उसको और अच्छे से रखें, मतलब environment को आप कुल मिला करके क्या करें, environment का development होना चाहिए, अगर हमारा हो रहा है, तो environment का entity है, यहां पर environment अलग है, development अलग है, जबकि यह बोल रहा है, development जो है, वो environment से अलग हो ही नहीं सकता है, तो इसी तरीके से दोस्तों next अपन देख लेते हैं, next अपने पास जो है, वो conventional approach क्या कहती है, वो यह कहती है, कि environmental protection जो agencies होती है, वो add की गई थी structure के अंदर, government structure के अंदर जो क्या करती है, to address environmental issues, जो environmental issues है, उन issues को बताने के लिए, सरकारी जो structure है, government का structure है, उसमें environmental protection agencies को अपने add किया है, तो क्या बोल रहा है, environmental protection agencies were added to the existing government structure to address environmental issues, जबकि यहां अगर अपन देखते है, sustainable approach क्या बोलता है, कि यह जो agencies है, वो सिफ address करने के लिए यह government issues को, बलकि वो इसके लिए use की जाती है, यह agencies इसलिए बनाई गई है, जो कि यह बता सके कि यह environmental resources है, उसको अपन maintain करेंगे, या अपन साथ में protect करेंगे, या अपन इनका संदक्षन करेंगे, तो maintain करना है, protection करना है, या कह सकते हैं, degrade करना है, यह सारे के सारे, जो काम ह है, वो कौन करता है, government agencies, तो यहाँ पर अपन बात करते हैं, कि जो government agencies है, और जो major department है, जो गी government के साथ, तो government agencies and major departments play key role in the national decision making, मतलब जो किसी भी देश के लिए जो अपने decisions है, उनको लेने के लिए जो major department और government agencies है, यह बहुत ज़्यादा important होती है, यह बहुत important role play करता है, and consequently and determining whether environmental resources are maintained, protected or degraded, तो यह देखने के लिए भी यह agencies जो है, government agencies यह कह सकते हैं कि environmental protect जो agencies हैं, यह responsibly होती है, यह सारी government को अपने instructions जिती कि किस तरीके से अपन को आगे काम करना है, इसी तरीके से कह सकते हैं, the focus was on कह सकते हैं कि countering the ill effect of the policies, मतलब आपने policy बनाई हैं, और उस policy के base पर अब उसके क्या नुकसान होए हैं, यह नुकसान देखने का काम किसका था, अपने conventional approach कहता था, कि यह जो agencies हैं, यह कह सकते हैं, the focus was on countering the ill effect of the policies, which cause environmental degradation, तो कह सकते हैं कि environment को नुकसान पहुचने के लिए, अभी यह जो अपने जो भी rules बने हैं, finally उसके बाद क्या होगा, जो यह policies बने हैं, उन policies का क्या effect हो रहा है, या उसकी क्या मतलब दुश परिनाम हो रहें, वो देखने का काम किसका था, conventional approach का, जबकि sustainable approach क्या कहता है, कि नहीं नहीं, हमको उसकी यह नहीं देखना है कि उसके बाद उसके क्या दुश परिनाम निगरेंगे, क्या उसके नुकसान होंगे, हम पहले से ऐसी policies बनाएं, जिससे की नुकसान हो ही नहीं, तो कह सकते हैं, the focus is on correcting the policy, यह कहता है, पहले से आप अपने policies को correct करते वे चले, that are the source or root causes of adverse environmental effects, तो यह क्या है, prevention का काम करता है, जब कि यह क्या करता था, cure करने का काम करता था, तो दोनों में बहुत differences हैं, इसी तरीके से अपने पहले भी देखा था, यह भी कुछ differences थे आपके पास environmental के साथ में, यह कह रहा था, separate entity है, वो कह रहा था, inseparable है, दोनों separate नहीं ह बात करते हैं, principles क्या है, sustainable development को लेकर तो क्या-क्या principles हैं, अपन यह देख सकते हैं, the principles of sustainable development are based on the integration of environmental, social and economic concern into all aspects of decision making, तो यह इन सभी points को लेते वे, ध्यान में रखता है, यह कहता है कि आपके पास जो principles हैं, sustainable development को वो किसके बेस पर हैं, वो बेस पर हैं, आपके पास environmental integration को लेकर के, social और economic जो आपके development हैं, उसको भी यह concern करता है, ठीके, तो देखते हैं, सबसे पहले क्या बोला, living with the environmental limits, एक तो क्या है कि आपको environmental limits के साथ आपको रहना है, मतलब यहाँ आपन यह कह सकते हैं कि जो आप जैसे, जो natural resources हैं, आप उनको use करें, लेकिन बहुत ज़ साथ अपन इसको देखें, उसके बाद के सकते हैं, आपके पास achieving a sustainable economy, तो sustainable economy देखें, क्योंकि जो development आप करें, तो obvious से आपकी economy भी develop हो रहे होगी, लेकिन वो एक sustainable आपकी होनी चाहिए, prompting good governance कह सकते हैं, ठीके, तो यहाँ पर good governance को prompt करता हो, यह उसको promote करता हो, इसी टाप से कह सकते हैं, अपन यहाँ पर using sound science responsibility, तो जो science की responsibility है, वो भी बहुत अच्छे से रहे, और इसी टाप से कह सकते हैं, ensuring a strong, healthy and just society, तो कही न कहीं हम लोग कह सकते हैं, environment को protect करने के लिए, जो society हो भी responsible रहेगी, ठीके, जिससे कि हम लोग अपने environment को जो strong और healthy बना सकते हैं, इसी त carefully planned strategy that promotes growth and efficient uses of resources while considering immediate and long term benefits for our planet, तो कह सकते हैं कि कहीं न कहीं हमारा जो environment है, उसको protect करने के लिए अपन कह सकते हैं, कि एक तो यह देखें, एक तो यह long term benefits अपन को मिलते रहें, और साथ में अपने को अभी जो भी चाहिए, resources वगरा न, इनका भी अपन देखते रहें, तो दोनों को ध्यान में रखते हैं, अपन को development करना है, तो कह सकते हैं, बैलेंस होना चाहिए, our economic, हमारा environmental और जो society की जो need से हैं, उनको ध्यान रखते हैं, अपन को development करना चाहिए, जिससे की future जंदेशन को भी कहीं कोई compromise नहीं करना पड़ें, उनकी जरुरते भी पूरी हो सके, और पूरी हो, और future generation जो है, उनकी भी requirements पूरी हो, ठीके, तो उसके लिए ऐसा नहीं के, आज हम लोग इतना development कर लें, development के नाम पे, environment को, यह कह सकते हैं, उसमें से इतना हम लोग कुछ निकाल रें, natural resources, कि future generation को भी कुछ नहीं मिल पाए, इसी तरीके से कह सकते हैं, objective क्या क्या है आपके पास तो खूब सारे objective हो सकते हैं, जिससे कह सकते हैं, economic growth हो, ठीके, तो sustainable development का मतलब क्या है, development होना चीए, लेकिन continuously process होना चीए, जिससे आपकी economic growth भी ध्यान रखनी है, अपने को, environmental protection को भी ध्यान रखना है, पैसे भी कमाने, economic growth भी करनी है, साथ में, environmental को भी protection मिलता रह है, ठीके, इसी के साथ में, social inclusion को भी अपन को ध्यान में रखना है, कि कही न करी society को भी आगे बढ़ करके, environment को protect करना चाहिए, इसके साथ में, cultural diversity को भी लेकर के बात कर सकते हैं, तो कुल मिला करके, आपके पास क्या है, four अलग-अलग objectives हैं, इसी तरीके से next अपन बात कर सकत है, importance of sustainable development को लेकर, कि क्या है, इसमें development में, तो क्या सकते हैं, over the past two decades, economic growth has come at the expense of the environment, ठीके, तो इसमें क्या-क्या issues हो रहे हैं, हम लोग जानते हैं, सबसे पहले तो क्या है, कि हम जो natural resources लेते जा रहे हैं, ठीके, have been used in an inefficient and wasteful manner, तो हम लोग क्या करें, दोस्तों, natural resources को निकाल र हम लोग उसको use करें, waste करते जा रहे हैं, कुल मिला करके, ठीके, तो एक तो हम को इसका ध्यान रखना है, जिससे क्या हो रहा है, पूर air quality आती जा रही है, इसके साथ climate changes आते जा रहे हैं, इससे क्या होगा, इससे अपन यह कह सकते हैं, कि greenhouse gas emissions जो हैं, यह भी आपके पास में कि issues जिससे गाड़ियों का जो दुआ है, एसी का जो जो उसकी gas वगरा, जो भी आप यहां देखें, तो कहीं न कहीं क्या हो रहा है, हम अपने environment को नुकसान पोचा जा रहा है, इससे, ठीके, जिससे क्या हो रहा है, तो आपन कह सकते हैं, कि global temperature जो है, वो more than 3 degree temperature जो है, आपक जा रहा है, इसी राप से कह सकते हैं, इससे क्या होगा, तो वही सारी बाते है, climate change होगा, जिससे sea level बढ़ता जाएगा, और glacier आपके melt होते जाएंगे, जिससे की extreme weather pattern change होता जा रहा है, तो यह अपन देखी रहे हैं, इन दिनों में सारी चीज़ें, इसके बाद बात करेंगे दोस्तों, अपन sustainable development के कुछ goals को लेकर के, तो importance of sustainable development में कह सकते हैं, कि measure to be taken for sustainable development, जिसमें अपन बात करेंगे, proper use of means and resources, तो जो भी आपके पास resources हैं, उनको बहुत अच्छे तरीके से अपन use कर सकें, development of positive attitude and holistic, तो development जो है, आपका वो positive attitude के साथ रहे, जिससे की future generation को भी सारी एकनोमिक तो कही नगी society और economic जो है, इन दोनों को integrated करते हैं, अपन development करें, development based on people's participation, कही नगी लोगों को भी हम लोग आगे लेकर के हैं, जिससे की हम लोग कह सकते हैं, environment को हम लोग बचा सकेंगे, और इसके साथ साथ जो limited development होना चाहिए, development बहुत पास नहीं हो, limited अपने पा points कह सकते हैं, अपन जो discuss करते हैं, इसी राइप से अपन यहां पर बात करेंगी, जो sustainable development है, इसमें international लेवल पर क्या-क्या कुछ बाते हुई, इसको भी लेकर के बात करने वाले हैं, तो कह सकते हैं, दोस्तों कि to address climate changes, climate changes को यहां पर address करते हुए, जो former UN Secretary है, जनरल बान की moon, ठीके, इन्होंने launched a number of initiative including sustainable energy for all, इन्होंने बहुत सारे ऐसे initiatives जो हैं, इन्होंने लिये थे, जो कि यह आम लोगों की help के लिए, मतलब पूरे दुनिया की help के लिए इन्होंने लिया है, जिसमें इन्होंने कहा हैं कि access clean energy, ठीके, मतलब में इनकी जो points थे, improve energy efficiency, और तीसरा इन जो EV यूज करें, तो कहीं न कहीं क्या हो रहा है, हम लोग पैटरल और डिजल से साइड में हो रहे हैं, उससे क्या हो रहा है, कहीं न कहीं हम लोग एक renewable source of energy वो create करें, उसको हम लोग increase करें, अगर आप electricity की भी बात करें, तो हाँ मैं यह मानता हूं कि कहीं न कहीं हम लोग को को यूज करते हैं, कहीं न कहीं हम पानी को यूज करते हुए, electricity को create करते हैं, लेकिन दोस्तों, आजकल solar panel, आप लोगों देखा होगा, उसके दूरू भी electricity बनाई जाती है, बहुत सारे अलग अलग आजकल की जो technologies आई हैं, जो कहीं न कहीं हमारे dependency, जो natural resources पे थी, वो अपनी दूर होती जा रही है, तो यह ऐसे कुछ points इन्होंने सब के सामने रखे थे, इसी तरीके से दीरे-दीरे आगे चलते वे और भी कुछ नएने जो बाते हैं वो आई, जैसे 1992 के अंदर UN Conference on Environment and Development जो हुआ था, Rio de Janeiro के अंदर, वहाँ पर कुछ action plan किये गए थे, action plans for a more sustainable partner of development, तो sustainable development के लिए क्या-क्या आपको actions लेने हैं, वो सब यहाँ प्लान किये गए थे, इसी टाइप से हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर कुछ लिगली जो documents है, वो sign किये गए थे, कुछ countries के साथ, जिन्होंने कह सकते हैं कि 2020 तक क्या-क्या वो control कर सकते हैं, वो सब कुछ decide हुए 1972 में, 2015 में तो दोस्तों हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर कुछ जो है वो हम लोगोंने decide किये थे कि एक तो climate को किस तरीके से protect कर सकते हैं, ये भी और साथ में हम लोगोंने जो है कुछ sustainable development goals भी बनाएं, तो देखते हैं यह the UN framework कह सकते हैं, convention on climate changes, a new universal climate change agreed in Paris to temperature raised below 2 degrees Celsius, जो 2 degrees Celsius बढ़ आपके पास उसको ध्यान में रखते हुए इन लोगोंने यहाँ पर कुछ जो है वो कह सकते हैं कि कुछ decide किया कि क्या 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 हमको काम करना चाहिए, इसी टाइप से 2015 के बाद 2016 में भी हम लोग पहुँचे, तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि कुछ agenda decide किया गया था, जो कि 2030 को ध्यान में रखते हुए कुछ sustainable development goals बनाए गए थे, total 17 goals बनाए गए थे, जो हम लोग 2030 तक पूरा करना चाहरे हैं, तो लगबग 2030 तक हमको कुछ goals achieve करने हैं, जो यहाँ sustainable development goal के अंदर रखा गया था, जैसमें कुछ examples हैं, जैसे clean energy हो सकता है, clean water हो सकता है, equity gender हो सकता है, quality education है, good health है, zero hunger है, no poverty है, ऐसे कुल मिलाकर के दोस्तो 17, 17 goals decide किये गए थे, जो क्या है sustainable development goal, ठीक है, इसी टाइप से, next अगर आपन देखें, यहाँ पर अपने पास आता है sustainable development goals क्या थे, तो कुल मिलाकर दोस्तो 17, आपके पास global goals है, जो United Nation ने decide किये थे, जो 2015 में बने थे, और जिसको 2030 तक लगबग पूरा करना था, और सबसे बड़ी बात क्या है, यह 1st January 2016 से शुरू हुआ, और in sustainable development goal को लगबग 193 members, जो है, उसकी countries, United Nations की, उन लोगों ने इसको agree किया, कि हाँ हम लोग इस पे कर रहे हैं, और आज दोस्तों लगबग पूरी दुनिया इसके उपर का सब्सक्राइब करने के लिए, अलाकि यह goal जो है, वो 2030 तक अचीव करना थोड़ा हमारे लिए मुश्किल रह सकता है, रीजन यही है कि बहुत सारे इसमें issues भी आ रहे हैं, कुछ financial issues भी हो सकते हैं, कुछ technical issues भी हो सकते हैं, यह भी कह सकते हैं, जैसे कोवीड situation अभी निकली ह तो बहुत सारा पैसा दुनिया बर का इदर उदर हो चुका है, बहुत सारी country आज दोस्तों जा कह सकते हैं, जिनकी एकनों में बहुत बुरी तरीके से खराब हो चुकी, तो वो कहीं न कहीं इन global goals जो रखे गए 17 जो की हम लोग SDG कह सकते हैं, sustainable development goal इनको achieve करना थोड़ा degradation कह सकते हैं, prosperity है, peace है, justice है, इन सभी points को ध्यान में रखते हुए, यहाँ पर यह 17 goals बनाए गए थे, इसी तरीके से कह सकते हैं, अपन यहाँ पर फिर से वही है, आपके पास की economic growth के साथ, address social needs like education, health, ठीके, social protection, job opportunities, इन सब का भी अपने ध्यान रखा है, climate changes, environment protection, इन सभी चीज mobilized efforts to the end all forms of poverty, मतलब ऐसा कहा गया है, 2016 से शुरू करके 2030 तक हम यह सब अचीव कर लेंगे, लेकिन दोस्तों इसमें कहीं न कहीं इनको अचीव करने में कुछ issues जरूर आएंगे, तो देखते हैं, next अपने पास क्या है, sustainable development में challenges क्या आ रहे, सबसे पहले तो वही जैसे मैं आप सकते हैं कि बहुत सारे difficulties हो सकती, कुछ countries के इंदर जहां पर कुछ extreme challenges चल रहे हैं, जहां लोगों के पास खाने पीने तक का कुछ नहीं चल रहा हो, वहां दोस्तों sustainable development goal की बात करना बिमानी हो सकता है, इसी तरीके से अपन कह सकते हैं, और क्या क्या हो सकता है, तो कह सकते है, at times there is a conflict between, ठीके तो immediate profits and investment towards sustainable technologies, तो यहां पर आपके पास ये भी एक challenge है, कि आपको आज सारी चाहिए लेकिन ये possible नहीं है, ठीके तो बहुत सारे ऐसे आपके पास issues हो सकते हैं, इसी ताइप से कह सकते हैं, तो corruption हो सकता है, तो corruption भी एक बहुत बड़ा issue है, ठीके, जिसकी वज सारे issues हो सकते हैं, ठीके, और क्या कह सकते है, lack of efforts, efforts नहीं लग रहे है, local government की तरफ से, ये भी हो सकता है, जैसे मानके चलते हैं, इंडिया में तो central government पैसा मानों भेज रही है, तो state level पे काम नहीं है, state level से पैसा जा रहा है, तो आपके जो नगर निगम, municipal corporation जो भी है, उस level प बगाने की कुछ कमी हो सकती है, और भी ऐसे बहुत सारे आपके पास challenges हो सकते हैं, ठीके, जो कि यहां, SDG को पूरा करने के लिए मुश्किल हो सकता है, sustainable development के लिए, इसी तरीके से दोस्तों, आज almost जो topics ते वो अपने डिसकस कर लिए, इस chapter से related, I hope दोस्तों सारे topics आपको होंगे, तो आज दोस्तों इतना ही करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जूड़े रहिए, थैंक यू.